Good morning everyone. Bank nifty के अंदर हमें गैप अप नजर आ रहा है, तो यहाँ पे किस प्रकार का ट्रेड लिया जा सकता है। बाय का ट्रेड हम यहाँ पे लेने वाले हैं। थोड़ा यहाँ पे खतरा रहेगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मार्केट ब्रेकआउट वगैरह करे 46,000 का, क्योंकि अगर यहाँ से सेलिंग हुआ तो nifty के अंदर क्या है कि डाउन साइड 22,000 का लेवल है, तो ये ब्रेकडाउन वगैरह करने के लिए आ सकता है और ऊपर से रेजिस्टेंस अवेलेबल है, तो वहाँ पे हमें वेट करना होगा। अदरवाइज अगर ये ब्रेकआउट वगैरह में निकल जाता है या फिर bank nifty 46,000 के ऊपर ट्रेड करे, इन दोनों केसेस में कुछ भी हो जाए हम कहीं ना कहीं बाइंग की तरफ चले जाएंगे। तो अभी वेट करते हैं ओपन होने का, उसके बाद हम ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे हम ट्रेड लेने वाले हैं। nifty में थोड़ा सेलिंग ऐसी जगह से आ रहा है जहाँ पे हमें खतरा महसूस हो रहा है, लेकिन bank nifty में मुझे लगता है कि यहाँ पे ट्रेड बना लेना चाहिए। अगर हम यहाँ पे नहीं बनाएंगे तो फिर बात बनेगी नहीं। हम यहाँ पे क्या करते हैं, पैंतालीस नौ सौ का कॉल ऐड करते हैं, अपना 46,000 का कॉल ऐड करते हैं और फाइनल में हम करेंगे अपना nifty का विद 1200 क्वांटिटी। तो बात कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने कॉल साइड का पोजीशन क्यों बनाया है। अब देखिए सिचुएशन ऐसी है यहाँ पे कि nifty में थोड़ा बहुत सेलिंग या मे बी रिजेक्शन वगैरह आ सकता है, लेकिन bank nifty में यहाँ पे कॉल का पोजीशन बनेगा। क्यों बनेगा वो हम डिस्कस यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे आपको चार्ट देखना होगा 2-3 दिन का। यहाँ पे आपको नजर आएगा कि यहाँ पे सेलर बैठे हैं, यहाँ पे भी कुछ सेलर बैठे होंगे और यहाँ पे थोड़े बहुत सेलर आएंगे, बायर ज़्यादा आए होंगे क्योंकि मार्केट ने पॉजिटिव में क्लोजिंग किया था। लेकिन अभी गैप अप देखने को मिला है तो बायर थोड़े बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे, तो डायरेक्टली इनको यहाँ पे टारगेट नहीं किया जा सकता। दूसरी बात, मार्केट के अंदर गैप ओपन हुआ है, जैसे ही बढ़ना शुरू करेगा सेलर को प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा और जैसे ही मार्केट के अंदर मोमेंटम हुआ ये भी कुछ अपना पोजीशन कट करने वाले, ये भी अपना पोजीशन कट करने वाले, क्योंकि एक्सपायरी का दिन है तो सभी को अपना प्रॉफिट बचाना होगा, तो वो निकल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी जो सेल वगैरह करके बैठे हैं वो भी ट्रैप होने वाले हैं और यहाँ पे जो जो सेल वगैरह करके बैठे हैं इनको तो प्रॉफिट भी ज़्यादा नहीं मिला होगा, तो ये भी कहीं ना कहीं ट्रैप होने वाले हैं। अब समझ में ये तो आ गया कि कहीं ना कहीं सेलर को मार्केट ट्रैप कर सकता है। अब यहाँ पे क्या सिचुएशन चल रही है, अब देखिए कभी कभी होता है कि नीचे बायर होते तो मे बी मार्केट बायर को टारगेट करने के लिए आ जाए, लेकिन अभी देखिए 46,000 के आसपास होल्ड करा है। दूसरा क्या कर रहा है, nifty के अंदर हमें सेलिंग नजर आ रहा है और 22,000 के नीचे जाने की भी कोशिश कर रहा है। तो बायर अभी जल्दबाजी में काम नहीं कर पाएगा, वो प्लान बनाता रहेगा कि मैं बाय करूं या ना करूं, बाय करूं या ना करूं, तो इस वजह से वो क्या करेगा, जल्दी से अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं कर पाएगा। तो उस, उस वजह से मुझे लगता है बायर अभी नहीं आने वाले, एक मोमेंट अपसाइड का मोमेंटम डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। जब अच्छे से ब्रेकआउट वगैरह हो जाएगा, सेलर वगैरह अपनी पोजीशन वगैरह कट कर लेंगे और बायर ज़्यादा आना शुरू हो जाएंगे, उसके बाद हो सकता है एक्सपायरी वगैरह के कारण एक रिजेक्शन वगैरह हमें देखने को मिल जाए, तो वो आगे आने वाला है। पहले हमें क्या मिलने वाला है, बाइंग में कहीं ना कहीं टारगेट वगैरह देखने को मिल सकता है, जिस प्रकार का मुझे दोनों इंडेक्स में स्ट्रक्चर नजर आ रहा है, क्योंकि Bank nifty भी 46,000 के आसपास नीचे या ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, तो थोड़े बहुत सेलर यहाँ पे भी ट्राई करेंगे। दूसरा nifty के अंदर भी हमें नजर आ रहा है कि 22,000 के नीचे जाने की कोशिश कर रहा है, हमें रिजेक्शन भी नजर आ रहा है। तो बायर इतना जल्दी से काम नहीं कर पाए और जब काम करेगा तो हमें एक ठीक ठाक मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। अब जैसे ही वो अभी भी वो वेट करेगा कि देखता हूँ क्या करूँगा क्या करूँगा, अभी थोड़े बहुत बायर वगैरह आना शुरू हो जाएंगे, जैसे ज़्यादा बढ़ेगा फिर अच्छे अच्छे बायर आना शुरू हो जाएंगे, फिर हो सकता है मार्केट रिजेक्शन वगैरह देना शुरू कर दे। तो रिजेक्शन आने से पहले तो हम निकल जाएंगे, लेकिन पहले हमें टारगेट वगैरह मिल जाना चाहिए। तो इसीलिए हमने क्या किया, कॉल साइड का पोजीशन बनाया। दो रीजन है कॉल साइड का कि बायर को तो मार्केट कभी भी निकाल सकता है, थोड़ा बहुत जब बायर वगैरह अच्छे से आने शुरू हो जाए तब मैं भी निकालने के लिए आ जाए। अभी कहीं ना कहीं सेलर का टाइम है तो सेलर को निकालने के लिए मार्केट ऊपर जा सकता है। क्योंकि हमने काम इसलिए किया क्योंकि अगर हमने यहाँ पे एंट्री नहीं किया और यहाँ से अगर अगर हम एंटर करेंगे अपनी बाइंग साइड में कॉल वगैरह का पोजीशन बनाएंगे तो उसमें प्रॉब्लम क्या होगा कि वहाँ पे दूसरे लोग भी बाय कर लेंगे, और जब दूसरे लोग बाय करें और वहाँ पे भी अगर हम कॉल साइड का पोजीशन बना लें तो हो सकता है रिट्रेसमेंट में हमारा एसएल खाएगा या फिर कंप्लीटली हमारा एसएल खाएगा। तो उस सिचुएशन में काम करना ज़्यादा ठीक नहीं रहता, इसीलिए मैंने क्विकली काम किया है। हालांकि ये रेड कैंडल थोड़ी सी खतरनाक बन रहे हैं ताकि बायर कन्फ्यूज हो जाए कि मैं बाय करूँ या ना करूँ, लेकिन हमें एक अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल जाना चाहिए, छियालीस दो सौ तक चला जाए या फिर कुछ ना कुछ मोमेंटम मिलेगा सौ से डेढ़ सौ पॉइंट का, जहाँ पे हम टारगेट वगैरह बुकिंग कर पाएंगे। nifty में थोड़ा सा खतरा ये ज़्यादा नीचे ना गिर जाए, क्योंकि अगर ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास आ गया तो फिर ये पूरा ही नीचे जा सकता है। तो तब तक हम देख लेंगे कि ज़्यादा नीचे नहीं आना चाहिए। अदरवाइज Bank nifty में तो यहीं पे कॉल का अगर पोजीशन बनाएगा तो सही जगह है, इससे नीचे जाएगा तो मार्केट के अंदर यहाँ पे भी सिचुएशन ख़राब हो जाएगी। नीचे कैसे, अगर जैसे ही अपना लोअर पॉइंट अगर क्रॉस करेगा तो वहाँ पे डिफिकल्ट हो सकता है हमारे लिए। तो वो हम देखेंगे मार्केट के अंदर रिजेक्शन तो काफ़ी तेज़ी से आ रहा है, मोमेंटम आएगा तो देख लेंगे अपसाइड का, डाउन साइड का आता है तो लॉस वगैरह ले लेके निकल जाएंगे। क्योंकि नेट में देखिए लास्ट में अपना क्या काम चलता है कि रिस्क और रिवार्ड को हैंडल करो, लॉस हो जाए तो निकल जाओ, प्रॉफिट हो जाए तो बच जाओगे, ठीक है। तो वो हमेशा काम करेगा, अदरवाइज ट्रेड तो आपके चलते रहते हैं, आपका ट्रेड सही भी हो सकता है, आपका ट्रेड गलत भी हो सकता है। गलत हो जाए तो निकल जाओ बस। मार्केट में ऐसा करोगे तो क्या हो जाएगा, पैसा बच जाएगा, और पैसा बच जाएगा तो अगले दिन पैसा बन जाएगा। हम करते क्या है, बैठे रहते हैं और बैठे रहते हैं तो मार्केट पैसा ज़्यादा ले जाता है। तो अभी देखते हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड का ब्रेकडाउन हो चुका है, थोड़ा खतरा तो नजर आ रहा है जिस प्रकार का कैंडल मार्केट ने बनाए, लेकिन देखेंगे थोड़ा बहुत तो झेलना पड़ेगा, लॉस वगैरह हमें नजर आ रहा है। तो यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा लॉस नज़र आना शुरू हो चुका है nifty के अंदर और Bank nifty के अंदर एक बड़ा रिजेक्शन वाला कैंडल नज़र हमें आया है। प्रॉब्लम यही होती है कि जब आसपास इस प्रकार के लेवल होते हैं तो वहाँ पे मार्केट कभी ऊपर निकलता है कभी नीचे आ जाता है, क्योंकि एक सेंटीमेंट बना रहता है कि बाय करें सेल करें, और मार्केट उसी का यूज करता है और अचानक से मोमेंटम करके इधर उधर भागने की कोशिश करता है। फिर भी देखते हैं अगर बच जाते तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इस प्रकार के कैंडल बनने के बाद हम बच पाएंगे। अभी तो जस्ट हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि लॉस हमें कहाँ पे बुकिंग करना है। तो थोड़ा बहुत मैं रिस्क लेके बैठा हूँ, जब दोबारा से क्रॉस डाउन वगैरह करेगा तो वहाँ पे डेफिनेटली हमें एग्जिट वगैरह लेना होगा। और nifty भी कंटिन्यू सेलिंग में आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, अगर ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास पहुंच जाए फिर ये ज़्यादा ही गिर जाएगा, तो फिर वो Bank nifty को भी बच नहीं पाएगा। तो देखते हैं क्या होता है, सिचुएशन तो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हमारे लिए हो चुकी है।
ट्रेड तो मैंने थोड़ा सा वेट करके ही बनाया था, लेकिन फिर भी देखिए ट्रैप मार्केट को करना होता है तो कर ही लेता है। सिचुएशन के अकॉर्डिंग ठीक लग रहा था, लेकिन अब ये कहीं ना कहीं चेंज होने की कोशिश करे। ये नीचे तो जाएगा, फिर से ऊपर आ जाएगा, फिर से ऊपर जाकर नीचे चला जाएगा, पता नहीं क्या क्या करने वाला है आज एक ही दिन के अंदर। खैर क्या कर सकते हैं, अब तो बच नहीं पाएंगे, अगर सेलिंग में आता तो लॉस वगैरह लेके निकलेंगे। अभी हमें वेट करना है, देखते रहना है, क्योंकि ये नज़र तो आ रहा है कि हमें छोड़ने वाला तो है नहीं, कहीं ना कहीं लॉस ही हमें देने वाला है, लेकिन अभी बुक नहीं कर पाएंगे, थोड़ा बहुत वेट करके अगर कुछ मिलता है तो देख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए bank nifty में कुछ अपसाइड के मोमेंटम हमें नज़र आ रहा है, कुछ रिकवरी वगैरह करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये अपसाइड नहीं जा पाएगा। जिस प्रकार का ये स्ट्रक्चर बन चुका है, अब ये क्या करेगा, गिरेगा। गिरने के बाद अगर कोई रिकवरी हो जाता तो हो जाता है। अगर एक बार किसी भी लेवल के नीचे अगर मार्केट आ गया, वो भी देखिए मॉर्निंग में अं-, अंदर तो क्या होता है, कभी ऊपर चला गया कभी नीचे चला गया, उसमें मार्केट हलचल करता रहता है। लेकिन कुछ टाइम स्पेंड हो चुका है, उसके बाद भी अगर ब्रेकडाउन वगैरह करने के बाद ट्रेड कराए तो आप समझ लीजिए कि वो जल्दी से ऊपर नहीं जाने वाला। अगर जल्दी ऊपर जाना होता तो वो ऊपर निकल जाता। तो ये कहीं ना कहीं नीचे ही रहने वाला है। ये छोटे मोटे रिट्रेसमेंट आ रहे हैं, वैसे थोड़ा बहुत हमें लग रहा है कि रिकवरी वगैरह हो तो वेट कर लेंगे, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये रिकवरी में नहीं जाएगा, और अगर चला जाए तो अच्छी बात है, लेकिन ये चार्ट के अकॉर्डिंग बन नहीं पाएगा। तो ये आगे के लिए आपको लर्निंग ध्यान रखना है कि अगर मॉर्निंग के अंदर छोटा मोटा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है तो उसमें तो बच जाते हैं, लेकिन अगर थोड़ा टाइम स्पेंड हो गया उसके बाद अगर ब्रेकडाउन करने के बाद ट्रेड करा है तो वो जल्दी से रिकवरी में नहीं जाने वाला, वो कहीं ना कहीं सेलिंग में ही कन्वर्ट होने वाला है। वो कितना सेलिंग आएगा ये मेरे लिए भी कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ सेलिंग डेफिनेटली यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। तो अभी वेट करते हैं, लॉस वगैरह तो अच्छा नजर आ रहा है, दोबारा से जब लो वगैरह क्रॉस करेगा तो डेफिनेटली हमें अपने पोजिशन वगैरह को कट करना होगा। और nifty के अंदर भी ऐसा कुछ नजर आ नहीं रहा कि जिसके अकॉर्डिंग रिकवरी वो हम एक्सपेक्टेड करें, ये भी कहीं ना कहीं सेलिंग में रहने वाला है। तो अभी वेट करेंगे, देखते हैं। तो यहाँ पे हम अपना पोजीशन वगैरह एग्जिट कर लेते हैं। बात बन नहीं पा रही है, मार्केट के अंदर लॉस बढ़ता ही जा रहा है। अब तो देखिए अगर हीरो जीरो करना है तब तो वेट कर सकते हैं, अदरवाइज मुझे लगा कि छोटा मोटा ब्रेकडाउन करता है, इवन अगर पैंतालीस आठ सौ सपोर्ट लेके भी ऊपर जाता है तो मैं वेट कर सकता था, लेकिन अब ये दोबारा से रिजेक्शन वगैरह दे रहा है तो अब बैठ कर देखने से कुछ हमें मिलेगा नहीं। बात कर लेते कि हमने पोजीशन क्यों बनाया था। शुरुआत में ऐसा लगा कि मार्केट कहीं ना कहीं गैप ओपन हुआ है, यहाँ पे ऑलरेडी दो तीन दिन से सेलर बैठे हैं तो मे भी उनको निकालने के लिए मार्केट अपसाइड का मोमेंटम कर सकता है। कुछ अगर बायर वगैरह को भी ट्रैप करना चाहेगा तो हमें ब्रेकआउट वगैरह देखने को मिल सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मार्केट के अंदर थोड़ी बहुत अपसाइड के मोमेंटम आए, फिर से हमें रिजेक्शन वगैरह देखने को मिला। मॉर्निंग के अंदर तो थोड़ा बहुत चल जाता है, थोड़ा बहुत ब्रेकडाउन हो गया, थोड़ा बहुत ब्रेकआउट हो गया, ऐसा चलता रहता है। लेकिन जब मार्केट के अंदर ये वाला सेलिंग आ गया तब मेरा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लो हो गया था, क्योंकि मुझे लगा कि अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन हो चुका है तो अब ये कुछ ना कुछ टाइम स्पेंड करने वाला है। फिर भी मुझे लगा कि bank nifty के साथ साथ अगर nifty में हमें कुछ रिकवरी मिल जाए, जैसे ये ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर ट्रेड करना शुरू करे तो मे भी हमारा कुछ बच जाएगा, चांसेस हो जाएंगे, टारगेट वगैरह हिट हो जाए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, दोबारा से सेलिंग में आ गया।
फिर भी मैंने रिस्क लेते हुए पैंतालीस आठ सौ तक भी वेट किया कि देखते हैं यहाँ पे क्या करता है मार्केट। तो यहाँ से ऊपर तो जाना शुरू हुआ, लेकिन फिर से रिजेक्शन आना शुरू हो गया। तो अब देखिए उम्मीद बिल्कुल जीरो हो गई है। तो अब अगर ऊपर जाता है अभी है तो क्या कर सकते हैं, मैं तो रिग्रेट करके निकल गया हूँ, क्योंकि अब वेट करूँगा तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, हीरो जीरो मुझे करना होगा और वो मैं करना चाहता नहीं हूँ। हाँ, अगर आपको बाय वगैरह करना है तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड के बाद ही काम करना है। इसके नीचे नीचे कहीं ना कहीं सेलिंग वगैरह में रिजेक्शन वगैरह आ सकता है, सपोर्ट वगैरह तक जा सकता है, और कभी कभी एक्सपायरी के दिन बिना बुलाए ज़्यादा ही नीचे चला जाता है, तो उसमें भी खतरा ज़्यादा बढ़ जाए। तो इसलिए यहाँ पे रिस्क लेने का कोई बेनिफिट है नहीं और मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं मैं लॉस वगैरह बुकिंग करके भागना पड़ा। थोड़ा सा लॉस ज़्यादा हुआ है, मैं कम रख सकता था, लेकिन थोड़ा उम्मीद था कि ट्वेंटी टू थाउजेंड लेवल है, यहाँ पे भी लग रहा है कि छोटा मोटा ब्रेकडाउन होता है तो रिकवरी में हो जाएगा। फिर मैंने पैंतालीस आठ सौ को भी देख लिया, तो इस वजह से थोड़ा बहुत लॉस बढ़ गया, लेकिन वो आगे एडजस्ट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।